आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हमारे पास क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि 20 सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या वाले अवतल दर्पण के सामने इसके ध्रुव से 5 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी किसी वस्तु का प्रतिबिंब की स्थिति, प्रकृति तथा रेखीय आवर्धन का मान निकालना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे जो है इस क्वेश्चन को हम हल करेंगे। देखिए, इसके लिए सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि अवतल दर्पण की आकृति कैसी होती है। तो ये क्या होता है, इस तरीके से बीच में दबा हुआ होता है, किनारों पे उठा हुआ होता है, ठीक है, और इसमें पीछे की तरफ इस तरीके से पेंट होता है और यहाँ पे जो इसका अपवर्तक तल है वो ये वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, देखिए दर्पण का जो मध्य बिंदु है वो इसका जो है ध्रुव कहा जाता है, इसको हम कैपिटल पी से दिखाते हैं, ठीक। और यहाँ पे क्या होता है कि मुख्य अक्ष पे जितनी भी दूरियाँ हम नापेंगे वो इस मुख्य इस जो है ध्रुव से ही नापेंगे, ठीक। तो यहाँ पे क्या होता है, इन दूरियों के चिन्ह के लिए जो है चिन्ह परिपाटी बनाई गई है, उसके अकॉर्डिंग क्या होता है, उसके अनुसार यहाँ पे जो है ये कहा गया कि इस दर्पण के दाईं तरफ जितनी भी दूरी हम नापेंगे, ठीक है, उसको हम यहाँ पे कैसी लेंगे, यहाँ पे धनात्मक लेंगे, ठीक है। और इस दर्पण के यहाँ पे जो है बाईं तरफ की नापी जाने वाली दूरियाँ कैसी लेंगे, हम ऋणात्मक लेंगे। अब देखिए इस दर्पण की जो वक्रता है वो कुछ इस तरीके से है, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ मान लिया हमने यहाँ पे क्या होगा, इस दर्पण का फोकस ये है, ठीक है, और फोकस से लेके ध्रुव तक की दूरी फोकस दूरी कही जाएगी, और यहाँ पे फोकस दूरी के दुगनी दूरी पे क्या होता है, वक्रता केंद्र होता है, जिसको हम यहाँ पे सी से दिखाते हैं, और ध्रुव से लेके इस वक्रता केंद्र तक की दूरी क्या कही जाती है, वक्रता त्रिज्या कही जाती है, ठीक है। इसको हम यहाँ पे जो है क्या होता है कि कैपिटल आर से दिखाते हैं। तो यहाँ पे जो है हमारे इस क्वेश्चन में हमको कैपिटल आर का मान दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, ये दिया हुआ है 20 सेंटीमीटर, ठीक। तो अब यहाँ पे आपको अपने आप यहाँ पे चिन्ह परिपाटी के अनुसार यहाँ पे चिन्ह लाना होगा, ठीक। तो यहाँ पे जो देखिए ये दूरी नापने के लिए हमें दर्पण से बाईं तरफ चलना पड़ेगा, यानी बाईं तरफ की दूरी हम कैसे लेते हैं, नेगेटिव लेंगे, यानी ऋणात्मक लेंगे। तो आर का मान क्या हो जाएगा, माइनस बीस सेंटीमीटर, ठीक। अब यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, इस दर्पण की फोकस दूरी निकाल सकते हैं। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, फोकस दूरी को हम दिखाते हैं स्मॉल एफ से। तो स्मॉल एफ बराबर क्या होता है, आर बटे दो। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, देखिए स्मॉल एफ बराबर आ जाएगा आर का मान कितना है, माइनस का बीस बटे दो, ये कैंसिल हो जाएगा, यानी यहाँ से जो एफ का मान है वो कितना आ गया, माइनस दस सेंटीमीटर, ठीक है। अब इसके बाद हमारे क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि इसके ध्रुव से पाँच सेंटीमीटर की दूरी पर वस्तु रखी है, ठीक है, यानी यहाँ पे जो है इसका ये ध्रुव है, ठीक है, और हमने यहाँ पे मान लिया वस्तु हमारी कहाँ पे रखी है, यहाँ पे कहीं रखी है, ठीक।
तो ध्रुव से लेकर वस्तु तक की दूरी को हम यहाँ पे कहते हैं वस्तु की दूरी, ठीक। इसको स्मॉल you से दिखाते हैं, ठीक है, किसे? स्मॉल you से। ये भी जो है दर्पण के बाईं तरफ नापी जाएगी, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, यू का मान क्या हो जाएगा, माइनस पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, प्रतिबिंब की स्थिति निकालने के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, v का मान निकालेंगे, स्मॉल v का, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि जहाँ पे प्रतिबिंब बनता है ध्रुव से लेके वहाँ तक की दूरी को हम स्मॉल v से दिखाते हैं, किससे, स्मॉल v से, ठीक है। तो स्मॉल v हम निकालेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए इसके लिए हमारे पास सूत्र होता है u, v और f में संबंध दिखाने वाला, one upon u plus one upon v बराबर वन अपॉन एफ। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, यहाँ से आ जाएगा वन अपॉन वी बराबर one upon f minus one upon u, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, वन अपॉन वी बराबर, अब f का मान कितना है हमने निकाला माइनस का दस, तो एक बटे माइनस दस माइनस यू का मान कितना है, यू का मान है माइनस पाँच, तो इस तरीके से यहाँ पे माइनस का पाँच आ गया, ठीक। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक बटे वी बराबर माइनस एक बटे दस प्लस एक बटे पाँच, ठीक। तो इसको हम और हल करेंगे तो यहाँ से वन अपॉन वी बराबर कितना आ जाएगा, दस और पाँच का यहाँ पे लासा लेंगे तो दस आ जाएगा, यहाँ माइनस एक प्लस दो, तो इस तरीके से यहाँ पे क्या आ गया, वन अपॉन वी बराबर वन अपॉन टेन, ठीक। तो यहाँ से v का मान निकालेंगे तो v कितना आ गया, दस सेंटीमीटर, ठीक। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि जो v का मान है वो कैसा आ रहा है, धनात्मक आ रहा है, ठीक। तो यहाँ पे क्या है, इस 10 सेंटीमीटर का मतलब ये हुआ कि जो प्रतिबिंब बनेगा वो दर्पण से 10 सेंटीमीटर दूरी बनेगा, ठीक है। अब ये यहाँ पे जो धन चिन्ह है, ये प्लस साइन है, वो ये दिखा रहा है कि जो प्रतिबिंब नापा गया है, जो प्रतिबिंब की दूरी नापी गई है, वो जो है यहाँ पे दर्पण के दाईं तरफ नापी गई है, तभी वो धनात्मक होगी। इसका मतलब ये है कि जो प्रतिबिंब हमारा बन रहा है इस वस्तु का, वो इधर कहीं बन रहा होगा, मतलब दर्पण के पीछे बन रहा होगा, और दर्पण के पीछे बना हुआ प्रतिबिंब हमेशा आभासी होगा, और आभासी प्रतिबिंब हमेशा सीधा होगा, ठीक। तो यहाँ से जो है हम क्या क्या बता सकते हैं, हम यहाँ से जो है प्रतिबिंब की स्थिति और साथ ही साथ में यहाँ पे जो इसकी प्रकृति होगी वो भी हम बता सकते हैं, ठीक। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, देखिए हम पहले बात करेंगे क्या, स्थिति की बात कर ले रहे हैं, ठीक, किसकी, स्थिति की। तो स्थिति क्या होगी, स्थिति यहाँ पे जो हम लिखेंगे क्या कि दर्पण से 10 सेंटीमीटर दूर या दूरी पर, और किस तरफ, दाईं तरफ। यहाँ पे ये लिखना भी जो है महत्वपूर्ण है कि जो है दाईं तरफ या बाईं तरफ, ठीक। वो आप जो है ये साइन देख के बताएंगे, ये चिन्ह देख के बताएंगे। अगर ये निगेटिव आता है इसका मतलब जो है दर्पण से 10 सेंटीमीटर दूरी पर, लेकिन यहाँ पे कहाँ, बाईं तरफ, ठीक। अब यहाँ पे बात कर रहे हैं प्रकृति की बात कर रहे हैं, ठीक है।
प्रकृति की अगर बात करें तो प्रकृति कैसी हो जाएगी? प्रकृति यहाँ पे क्या हो जाएगी? देखिए, प्रकृति हमने बताया आपको कि जो है दर्पण के पीछे जो बनता है प्रतिबिंब वो कैसा होता है? आभासी होता है। ठीक? तो आभासी व सीधा। ठीक? ये क्या हो गया? ये इसकी प्रकृति हो गई। अब हमको यहाँ पे क्या बताना है? रेखीय आवर्धन का मान बताना है। ठीक है? किसका? रेखीय आवर्धन का। रेखीय आवर्धन। तो यहाँ पे क्या करेंगे? इसको हम m से दिखाते हैं तो m का मान क्या होता है? यहाँ पे माइनस का v बटे यू. साथ ही साथ में यहाँ पे क्या होता है? ये जो रेखीय आवर्धन है वो प्रतिबिंब का आकार और वस्तु के आकार के अनुपात को कहते हैं, ठीक है? यानी रेखीय आवर्धन से हमें ये ज्ञात का होता है कि जो प्रतिबिंब हमारा है वो वस्तु की तुलना में कितना बड़ा बना है या कितना छोटा बना है, ठीक है? मतलब कितने गुना यहाँ पे जो प्रतिबिंब है वो है वस्तु की तुलना में, ठीक? तो यहाँ पे क्या देखिए, ये जो है आई I dash क्या है, ये हमने यहाँ पे प्रतिबिंब माना है और यहाँ पे जो ओ ओ डैश है उसको हमने यहाँ पे वस्तु माना है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एम बराबर क्या आई I dash बटे ओ ओ डैश, ठीक। अब यहाँ बता दें हम आपको कि ओ ओ डैश हमेशा कैसा होगा, धनात्मक होगा, क्योंकि ये जो हमेशा सीधा रखा जाएगा, ठीक। और साथ ही साथ में अगर प्रतिबिंब वास्तविक बन रहा है तो वो उल्टा बनेगा, मतलब नीचे बनता है, ठीक। और अगर आभासी है तो वो सीधा बनेगा, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक। तो यहाँ पे m का मान देख के भी आप बता सकते हैं कि जो प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होगी, ठीक। तो यहाँ पे हमें जो है आई I dash और ओ डैश का मान नहीं पता है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, हम रेखीय आवर्धन का मान v और u की सहायता से निकालेंगे। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, देखिए v का मान कितना है, v का मान हमने अभी निकाला, यहाँ पे कितना है दस, और u का मान कितना है, u का मान देखिए यहाँ पे जो हमको दिया हुआ था क्वेश्चन में माइनस का पाँच, तो इस तरीके से ये माइनस पाँच आ गया, ठीक। तो माइनस से ये माइनस कैंसिल हो गया और ये इस तरीके से कैंसिल हो गया, कितना आ गया दो, यानी m का मान क्या आ रहा है प्लस टू। तो यहाँ पे आप जो है इस तरीके से आप अगर जो चित्र नहीं बनाए हैं, मतलब किरण आरेख नहीं बनाया आपने, तो आप m का मान देख के भी यहाँ बता सकते हैं प्रतिबिंब की प्रकृति, ठीक है। तो यहाँ पे जो अगर m का मान धनात्मक आ रहा है, इसका मतलब क्या है कि जो प्रतिबिंब है वो कैसा होगा, याद रखिए आप, आभासी व सीधा होगा, ठीक। तो प्लस चिन्ह ये दिखाता है। और अगर m का मान निगेटिव आ रहा है तो मतलब यहाँ पे जो इसकी प्रकृति होगी वो कैसी होगी, वास्तविक व उल्टा प्रतिबिंब बनेगा, ठीक। अब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं इस दो का, तो इस दो का मतलब यहाँ पे है कि जो प्रतिबिंब का आकार है वो वस्तु की आकार की तुलना में दोगुना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप यहाँ पे ये भी लिख सकते हैं प्रकृति में वह बड़ा, ये विकल्पी है, ये आप लिखें या ना लिखें, ठीक है। लेकिन आपको ये जो है दो चीज़ें कि प्रतिबिंब हमारा कैसा है, आभासी है या वास्तविक है, और सीधा है या उल्टा है, ये तो आपको बताना ही पड़ेगा, ठीक है। तो हमारे इस क्वेश्चन में हमसे यही पूछा गया था। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज़्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।